प्रेज the Lord. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह के लिए जो परमेश्वर ने हम सबको दिखाई है। एक और दिन परमेश्वर ने हमारे जीवन में जोड़ दिया, हम परमेश्वर को कोटि कोटि धन्यवाद दें। एक नया संदेश लेकर मैं आज आपके सम्मुख उपस्थित हूँ। मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey, और आज का जो संदेश है वो बाइबल से ही रिलेटेड है, क्योंकि बहुत से लोगों के मेरे पास मैसेजेस आए हैं कि हमें बाइबल पढ़नी नहीं आती। तो बड़ा जटिल सवाल है एक कि बाइबल कैसे पढ़ें, कैसे पढ़ें बाइबल, कहाँ से शुरू करें, कैसे पढ़ें कि हमें याद भी रहे, किस प्रकार से हम बाइबल को पढ़ सकते हैं। तो आज मैं अपना अनुभव आपके साथ रखना चाहता हूँ और बाइबल से भी कुछ बातें करेंगे और कुछ अनुभव अपना, क्योंकि मुझे काफ़ी साल हो गए हैं प्रभु की सेवकाई करते हुए और मैंने बहुत कुछ सीखा है और आज भी मैं सीखता हूँ। मैं सिखाने वाला ही नहीं हूँ, मैं सीखता भी हूँ। मैं छोटे बच्चों से भी सीखता हूँ और, और बड़े बुज़ुर्गों से भी सीखता हूँ। क्यों? क्योंकि सीखने की कोई उम्र नहीं होती। Praise the Lord. और कल एक बहन ने मेरे को कुछ बताया था कि मैं एक गलती कर रहा हूँ, इंग्लिश की कोई बाइबल मैं गलत यूज़ कर रहा हूँ। तो फिर मैंने चेक किया और उन, उस बहन ने मुझे पर्सनली कांटेक्ट भी किया व्हाट्सएप पर, तो मुझे लगा कि हाँ वो मेरी गलती है। तो मैंने उनको सॉरी बोला और कहा कि मैं वो बाइबल अब यूज़ नहीं करूँगा। तो ये सीखने का एक हमारे अंदर एक जज्बा होना चाहिए सीखने का। अब ये नहीं कि मैं पास्टर हूँ तो मैं क्यों सुनूँ तुम्हारी, मेरी मर्ज़ी मैं जो मर्ज़ी करूँ, नहीं। परमेश्वर किसी ना किसी को भेजता है हमारे जीवन में कुछ सिखाने के लिए। तो मैं thanks बोलता हूँ बहन को जिन्होंने मुझे करेक्ट किया, और प्रभु को भी धन्यवाद देता हूँ कि प्रभु ने मेरे साथ ऐसे लोग जोड़े हैं जो मुझे सही रास्ते पर चलाने के लिए मेरे साथ हैं। Praise the Lord. मेरे साथ ऐसे ही बने रहिएगा, हम बाइबल की और बहुत सारी बातों को जानेंगे। अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई गलती होती है तो ज़रूर बताइएगा ताकि मैं उसे करेक्ट कर सकूँ। Praise the Lord. आज का जो वचन है वो हम इस बात पर आज गौर करेंगे कि कैसे वचन को पढ़ा जाए। बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो मैंने अनुभव की हैं, मैंने अपने जीवन में देखा है, वो मैं आज आपको बताऊंगा। नोट कर लेना, बहुत महत्वपूर्ण बातें हैं, क्योंकि अब परिस्थिति ऐसी है कि बिना बाइबल खोले मैं प्रचार कर सकता हूँ। कोई भी एक वचन आप मुझे दीजिए, मैं वहीं से प्रचार शुरू कर सकता हूँ। ये क्यों हुआ? क्योंकि मैंने बाइबल को रेगुलर पढ़ा है।
रेगुलर पढ़ा है, और ऐसे नहीं कि जैसे नॉवल पढ़ ली हो, कोई पुस्तक पढ़ के रख दिया हो, नहीं। बाइबल को कैसे पढ़ना है वो आज मैं आपको बताऊंगा। Praise the Lord. मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है ट्रू पल्स, यानी कि बाइबल के सच्चे मोती। उसमें मैं छोटे-छोटे सवाल और उसके जवाब देता हूँ। आज एक सवाल है, मैं पहले भी बता चुका हूँ उसको, लेकिन आज परमेश्वर ने फिर से मेरे मन में डाला है कि मैं उस बात को आपके सामने रखूँ कि बाइबल जो है वो कितनी भाषाओं में लिखी गई और कौन सी भाषाओं में लिखी गई। तो आप में से बहुत से लोग जानते हैं, जानते हैं तो लिख दीजिए यहाँ पर, नहीं जानते तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक है वहाँ पर क्लिक कीजिए, आपको पता चलेगा कि कौन सी भाषाओं में बाइबल लिखी गई और कितनी भाषाओं में लिखी गई। Praise the Lord. मेरे साथ मेरी इस मुहिम में शामिल हो जाइए। जिद है सच को फैलाने की। और आज से हमारा जो word of truth prayer centre है वो शुरू हो रहा है सुबह नौ बजे से शाम के छः बजे तक। बहन रेखा और बहन एस्तर के नंबर मैं आपको यहाँ पर लिख रहा हूँ, आप नोट कर लीजिए। आप इनसे प्रार्थना करवा सकते हैं। प्रार्थना योद्धा हैं और परमेश्वर ने इनकी हर एक प्रार्थना का जवाब दिया है। बहुत से लोगों ने चंगाई पाई है, बहुत से लोगों के जीवन में बड़े-बड़े काम हुए हैं। Praise the Lord. तो परमेश्वर आप सबको आशीष दे। आइए एक छोटी सी प्रार्थना करके आज के वचन को मैं शुरू करूंगा। जीवित और महान दयालु पिता परमेश्वर, हम तेरा धन्यवाद देते हैं प्रभु आज की सुबह के लिए जो तूने दिखाई है। आज के वचन को शेयर करने मेरी मदद सहायता कर, मेरे होठों को, मेरे दिल दिमाग को छूकर ब्लेस कर, मेरी आत्मा और मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग, बीमारी, चिंता, परेशानी को अपने सामर्थ्य नाम के द्वारा दूर कर दे। प्रभु जी, जिन घरों में नशा है, कर्जा है, प्रभु जी बेरोजगारी है, बांझपन है, वो सब दूर कर प्रभु, और अपने बच्चों के जीवन में खुशहाली दे, आनंद दे, प्रेम दे, शांति दे, कृपा दे, भलाई दे प्रभु जी, संयम दे, विश्वास दे मेरे परमेश्वर, ताकि प्रभु तेरे बच्चे उन्नति करें, तरक्की करें, तुझ में आगे बढ़ते चले जाएं और तेरी महिमा करें। धन्यवाद देता हूँ प्रभु, तूने मेरी प्रार्थना को सुन लिया। प्रभु यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन। Praise the Lord. तो आइए आज के इस संदेश को हम शुरू करेंगे। और संदेश तो बहुत बड़ा है, लेकिन मैं इसको संक्षिप्त में आपको बताऊंगा कि बाइबल हमें किस तरह से पढ़नी चाहिए। बाइबल पढ़ने का सबसे पहला जो एक तरीका है, उसमें सबसे पहली बात हमारे अंदर ये होनी चाहिए कि हमारे अंदर एक जज्बा होना चाहिए बाइबल को पढ़ने का। ये नहीं कि पास्टर जी ने बोला है तो हमें बाइबल पढ़नी है, मम्मी पापा ने बोला है तो हमें बाइबल पढ़नी है, भैया ने बोला है तो बाइबल पढ़नी है, सिस्टर ने बोला है तो बाइबल पढ़नी है, या किसी एवेंजलिस्ट ने आकर आपसे कहा है या आपको मैसेज किया कि आप बाइबल पढ़ा कीजिए तब आप पढ़ेंगे, उससे कोई फ़ायदा नहीं है। आप उसे एक नॉवल की तरह या जैसी जो दूसरी पुस्तकें आती हैं उनकी तरह हम पढ़ेंगे और फिर साइड में रख देंगे।
नहीं। बाइबल को पढ़ने का सबसे पहला और सबसे ज़रूरी हिस्सा ये है कि आपके अंदर बाइबल पढ़ने की एक जिज्ञासा होनी चाहिए। आपके मन में आना चाहिए कि मुझे बाइबल पढ़नी है। जब तक मन में आपके नहीं आएगा कि मुझे बाइबल पढ़नी है, आप पढ़ेंगे ही नहीं। डर के पढ़ेंगे तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। थोड़ा सा हिस्सा पढ़ेंगे और ख़त्म कर देंगे, याद ही नहीं रहेगा कुछ, क्योंकि आपके अंदर किसका डर है? पास्टर का, इवेंजलिस्ट का, मम्मी पापा का, भाई बहन का और किसी का। तो उस डर से बाइबल पढ़ना बेकार है, ना पढ़ें तो अच्छा है। तो पहली पहली शर्त क्या है बाइबल पढ़ने की कि हमारे अंदर जिज्ञासा होनी चाहिए, जज्बा हमारे अंदर वो जील होनी चाहिए कि हमें क्या करना है, इस बाइबल को पढ़ना है भाई। ये हमारी धर्म पुस्तक है, ये हमारा पवित्र शास्त्र है, इसमें हमें पढ़ना चाहिए कि परमेश्वर ने क्या-क्या किया है और वो क्या-क्या करता है और क्या-क्या कर सकता है हमारे जीवन में। हमें बाइबल पढ़ने का सबसे पहला जो तरीका है, जो एक शर्त भी कह सकते हैं इसको, कि हम अपने अंदर वो जज्बा पैदा करें, वो जिज्ञासा अपने अंदर लेकर आए कि नहीं मुझे बाइबल पढ़नी है तो पढ़नी है, चाहे कुछ भी हो जाए। आपके पास समय हो ना हो, बाइबल पढ़ने के लिए समय आप निकालेंगे जब आपके अंदर से एक बात आएगी कि आज मुझे बाइबल पढ़नी है। Praise the Lord. क्योंकि जब हम बाइबल पढ़ते हैं, ये ध्यान से सुनिए, जब हम बाइबल पढ़ते हैं तब हम संसार से अलग होते हैं, हम अपने विचारों के जो पाप होते हैं उनसे अलग होते हैं, हम शैतान से अलग होते हैं, हम परमेश्वर के निकट होते हैं, हम परमेश्वर से बातचीत कर रहे होते हैं, हम परमेश्वर से बातचीत कर रहे होते हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि हम टेक्स्ट बाइबल को पढ़ें, लिखी हुई बाइबल जो है, जो हमारे पास होती है, जो हमारे घरों में पाई जाती है, फ़ोन से नहीं, फ़ोन वाली बाइबल ना पढ़ें। उसमें क्या होगा कि फिर आपको जो और बातें हैं वो समझ में नहीं आएंगी। क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि जब हम एक पन्ना पढ़ रहे होते हैं तो दूसरे पन्ने से कोई बात हमको मिल जाती है। पहली बात मैंने आपको बताई है कि एक जज्बा अपने अंदर पैदा कीजिए बाइबल को पढ़ने का। दूसरी बात, जब आपके अंदर जज्बा पैदा हो जाएगा, जब आपके अंदर जिज्ञासा आएगी, आप ललायित हो जाएंगे बाइबल पढ़ने के लिए, आपके अंदर एक बढ़न आएगा कि आज मुझे बाइबल पढ़नी है। आप बाइबल को खोलेंगे, यही गलत काम होगा। आपको बाइबल खोलने से पहले एक प्रार्थना करनी है, और वो प्रार्थना किससे करनी है? पवित्र आत्मा से। Praise the Lord. आपको पवित्र आत्मा से प्रार्थना करनी है। देखिए प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा, यूहन्ना चौदह अध्याय और उसके छब्बीस पद में देखिए यहाँ पर क्या लिखा है। क्योंकि यीशु मसीह ने जब कहा कि मैं तो जाता हूँ, मैं तुम्हें तुम्हारे लिए एक सहायक देकर जाऊँगा जो सर्वदा तुम्हारे साथ रहे। ठीक है, तो यहाँ पर हम देखेंगे यूहन्ना चौदह अध्याय और उसका छब्बीस पद। यहाँ लिखा है कि परंतु सहायक अर्थात पवित्र आत्मा जिसे पिता मेरे नाम से भेजेगा वह तुम्हें सब बातें सिखाएगा। सब बातें कौन सी बातें सिखाएगा? आपको मालूम है कौन सी बातें सिखाने के लिए प्रभु यीशु मसीह ने यहाँ पर किया। और आगे थोड़ा पूरा पढ़ देता हूँ फिर मैं बताऊँगा। यहाँ लिखा है कि तो परंतु सहायक अर्थात पवित्र आत्मा जिसे पिता मेरे नाम से भेजेगा वह तुम्हें सब बातें सिखाएगा और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है वह सब तुम्हें स्मरण कराएगा। दो बातें यहाँ पर यीशु मसीह ने बोली हैं कि वह तुम्हें सब बातें सिखाएगा, पहली बात। दूसरी बात यीशु मसीह क्या कह रहे हैं कि जो मैंने तुमसे कहा है वो सब तुम्हें याद दिलाएगा। पहली बात को देखेंगे कि सब बातें तुम्हें सिखाएगा। कौन सी बातें? एक तो संसार में रहने की नहीं, संसार में रहने की नहीं, सब बातें जो बाइबल की बातें हैं वो बातें क्या करेगा, हमें वो सिखाएगा। पौलुस, संत पौलुस क्या कहते हैं रोमियो आठ के छब्बीस में, कहते हैं कि हम नहीं जानते कि हमें प्रार्थना किस रीति से करना चाहिए, आत्मा आप ही आहें भर भर कर हमें प्रार्थना में हमारी सहायता करता है। तो आत्मिक बातों में पवित्र आत्मा हमारी सहायता करता है, ना कि संसारिक बातों में। तो क्या सिखाएगा? लिखा है वो तुम्हें सब बातें सिखाएगा। क्या सिखाएगा? कि किस प्रकार से हमें बाइबल को पढ़ना है, किस प्रकार से हमें प्रार्थना करनी है, किस प्रकार से हमें उपवास रखना है, कब हमें बपतिस्मा लेना है, कब हमें प्रभु भोज लेना है, कैसे हमने तैयारी करनी है अपने आत्मिक जीवन की, किस तरह से हम प्रभु यीशु मसीह के आगमन के लिए तैयार होंगे, किस तरह से हम बाइबल को पढ़ेंगे और किस प्रकार से हम प्रचार करेंगे और किस प्रकार से हम प्रभु में उन्नति करेंगे। ये बातें पवित्र आत्मा सिखाएगा। दूसरी बात यीशु मसीह ने कही है, जो कुछ मैंने तुमसे कहा है वह सब तुम्हें याद दिलाएगा। अब ध्यान से सुनिए, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि बाइबल खोलने से पहले आपको प्रार्थना करनी है। क्या प्रार्थना करनी है मैं भी बताता हूँ। यहाँ पर लिखा है कि जो कुछ मैंने तुमसे कहा है वो सब तुम्हें याद दिलाएगा। तो यीशु मसीह ने जो कहा है वो कहाँ पर है? वो बातें कहाँ पर हैं? वो किसी नॉवल में नहीं है, किसी गृह शोभा जैसी जो पत्रिकाएँ आती है उसमें नहीं है, सत्य कथा जैसी किताबें आती है उसमें नहीं है। कहाँ पर हैं वो बातें? वो बातें बाइबल में है। वो बातें बाइबल में है। इसमें इसको जब हम खोलेंगे तभी तो पता चलेगा कि यीशु मसीह ने बताया क्या और कौन बताएगा, वो पवित्र आत्मा। देखिए यहाँ लिखा है, और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है वो सब तुम्हें याद दिलाएगा या स्मरण दिलाएगा। कौन? पवित्र आत्मा। इसलिए ये दूसरी शर्त है बाइबल को पढ़ने की। पहली शर्त यह है कि अपने अंदर एक जज्बा लेकर आए। दूसरी शर्त यह है कि हम पवित्र आत्मा से प्रार्थना करें, अपने हाथों को उठाकर बाइबल को रखकर हम प्रार्थना करें कि पवित्र आत्मा इन वचनों को जो इस पवित्र पृष्ठों पर लिखी हुई बातें हैं उसे समझने में मेरी बुद्धि को खोल देना।
मैं विनती करता हूँ, मैं विनती करती हूँ कि मुझे बाइबल समझ में नहीं आती, इसके भेद मुझ पर प्रकट कर, इसमें गूढ़ भेद की जो बातें हैं वो मुझ पर प्रकट कर, ताकि मैं उन्हें समझ सकूँ और उसे अपने जीवन में उतार सकूँ और बहुत से लोगों को बता सकूँ। पवित्र आत्मा मेरी अगुवाई कर ताकि मैं इन वचनों को सीख सकूँ। आमीन। छोटी सी प्रार्थना करनी है पवित्र आत्मा से बाइबल को खोलने से पहले। जब आप आमीन करेंगे और जब आप बाइबल खोलेंगे तो आपके अंदर एक अलग ही बात होगी। करके देखिएगा, ऐसा एक अलग बात होगी, ऐसा लगेगा कि आज मुझे कुछ खास बात मिलने वाली है, आज मुझे कुछ खास बात मिलने वाली है। तो वहाँ से हम जब प्रार्थना करते हैं, पहली शर्त पूरी करेंगे हम, हम जिज्ञासा अपने अंदर एक जज्बा लेकर आएंगे कि आज हमें बाइबल पढ़नी है। दूसरी चीज़, हमें बाइबल पढ़ने से पहले, खोलने से पहले पवित्र आत्मा से प्रार्थना करनी है कि पवित्र आत्मा मुझे बाइबल सिखा, मुझे यीशु मसीह की वो बातें याद दिला जो इसमें लिखी हैं, मुझे नहीं पता। और जब हम पढ़ते हैं बाइबल को, शुरू करते हैं, तब हमें step by step, step by step पवित्र आत्मा हमें समझाता है, सिखाता है। क्योंकि सिखाने वाला हमारा एक मास्टर हमें परमेश्वर देकर गया है, जो बाइबल का मास्टर है, और वो है पवित्र आत्मा। Praise the Lord. उसके बिना हम बाइबल को नहीं सीख सकते। उसका होना बहुत ज़रूरी है। वो कब आएगा, वो कब हमें सिखाएगा? जब हम प्रार्थना करेंगे। बिना प्रार्थना के बाइबल को ना खोलें। दूसरी बात। तीसरी बात, बहुत से लोग क्या करते हैं, बाइबल को कैसे पढ़ते हैं, ऐसे खोला बाइबल को, कोई सा भी चैप्टर निकल गया और वहाँ से थोड़ा सा एक चैप्टर पढ़ लिया, चाहे उसमें एक पद हो, चाहे वो उसमें पाँच हो, चाहे दस हो, उसको पढ़ के और आमीन बोलकर और छोटी सी प्रार्थना करके रख देते हैं और फिर समाप्त कर देते हैं। क्या पढ़ा है, कहाँ से क्या पढ़ दिया, कुछ समझ में ही नहीं आएगा। फिर कल जब पढ़ेंगे दूसरे दिन, वो कहीं और से निकलेगा, परसों कहीं और से निकलेगा। तो ऐसे कैसे बाइबल समझ में आ जाएगी? ऐसे तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा, ऐसे कुछ भी समझ में नहीं आएगा। ये प्रतिदिन का भोजन है हमारा, और प्रतिदिन का भोजन हमें स्वादिष्ट लगे, इसके लिए हमें इसे बड़े ही रुचि के साथ पढ़ना चाहिए। हमें इसे आनंद लेकर पढ़ना चाहिए, हमें इसे खुशी के साथ पढ़ना चाहिए, हमें इसे एक पाठ्य पुस्तक की तरह पढ़ना चाहिए कि हमारा एग्ज़ाम है, हमें तैयारी करनी है। जब हम एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो अपनी पुस्तक को कितनी लगन के साथ पढ़ते हैं, वैसे ही हमें बाइबल को भी पढ़ना चाहिए। पहली बात मैंने बताई कि एक चैप्टर को लोग पढ़ जाते हैं। दूसरी बात क्या है कि बहुत से लोग क्या करते हैं कि ऐसे ही खोला बाइबल को और एक आयत पढ़ दी, बस छोटी सी आयत पढ़ी और उसे पढ़कर समाप्त कर दिया, आमन करके प्रार्थना करके समाप्त कर दिया। उससे क्या फ़ायदा होगा? कुछ भी नहीं, पता ही नहीं चलेगा।
पढ़ना किस प्रकार से है वो मैं आपको अभी बताऊंगा, लेकिन पहले ये खास बातें मैं आपको बता दूं। बाइबल क्यों नहीं समझ में आती? क्योंकि हम कैसे पढ़ते हैं, बाइबल खोली, एक चैप्टर पढ़ा, छोड़ दिया। बाइबल खोली, एक आयत पढ़ी, छोड़ दी। दूसरे दिन कोई और आयत पढ़ ली, दूसरे दिन कोई और चैप्टर पढ़ लिया, छोड़ दिया। ऐसे बाइबल समझ में नहीं आएगी दोस्तों। बाइबल को शुरू से पढ़ना शुरू कीजिए, उत्पत्ति से पढ़ना शुरू कीजिए, क्योंकि बहुत से लोगों ने क्या किया है, नया नियम और पुराने नियम को अलग कर दिया है। जबकि अगर नया पुराना नियम शरीर है तो नया नियम आत्मा है। ये एक दूसरे के पूरक हैं। अगर पुराने नियम को कंडम किया जाता, अगर पुराने नियम को कोई महत्व नहीं दिया जाता, तो यीशु मसीह और उनके चेले कभी भी पुराने नियम के उदाहरणों को नया नियम में नहीं डालते। प्रभु यीशु मसीह ने बहुत जगह पुराने नियमों की बातें की हैं। यशायाह को देख लें, निन-, निनवे शहर को देख लें, और भी बहुत सारी बातें हैं जो यीशु मसीह ने अपने दृष्टांतों में, उदाहरणों में अपने प्रचार के दौरान की हैं। इसी तरह से पौलुस ने, पतरस ने और जी जितने जिन्होंने भी पत्रियां लिखी उन सब ने जिक्र किया है पुराने नियम का। तो पुराना नियम नया नियम अलग नहीं है, ये पूरी एक बाइबल है, ये पूरी एक बाइबल है। इसीलिए पूरी बाइबल को पढ़ना ज़रूरी है। उत्पत्ति से शुरू कीजिए, एक अध्याय पढ़ लीजिए, दूसरा अध्याय पढ़ लीजिए। और कई बार क्या होता है कि हम एक पूरा चैप्टर पढ़ के छोड़ देते हैं उसको, लेकिन वहाँ पर जो बात ख़त्म होती है, ध्यान से सुनिएगा, ये बहुत महत्वपूर्ण बात मैं बता रहा हूँ बाइबल की, और इसे आप शेयर भी कीजिए ताकि और भी लोग इस बात को जानें। क्या होता है कि जब अंत आता है, आखिरी आयत जब हम उस चैप्टर की पढ़ते हैं, उस अध्याय की पढ़ते हैं, तो वहाँ पर कुछ ऐसा लिखा होता है हम उसे समझ नहीं पाते और उसे छोड़ देते हैं फिर, और बाइबल को बंद करके हम रख देते हैं। कैसे देखिए, आइए सबसे पहले मैं बता देता हूँ आपको, इब्रानियों की पत्री पाँच अध्याय, लेकिन पहले मैं छः अध्याय पढ़ूंगा उसके पहले पद में। यहाँ देखिए छः अध्याय के पहले पद में क्या लिखा है, इसलिए आओ मसीह की शिक्षा की आरंभ की बातों को छोड़कर हम सिद्धता की ओर आगे बढ़ते चले जाएं। अब अगर इसलिए पहले एक शब्द आया तो इसका मतलब उससे पहले कोई ना कोई बात ज़रूर हुई है, उससे पहले कोई ना कोई बात हुई है, है ना। तो जैसे कहते हैं ना कि अ, मैं चर्च इसीलिए नहीं जाता या मैं उनसे मिलने इसलिए नहीं जाता, इसलिए का एक बहुत बड़ा महत्व है। यहाँ पे लिखा है इसलिए आओ, अगर इसलिए लिखा तो इसका मतलब ऊपर कोई बात हुई है। आइए देखते हैं ऊपर क्या बात हुई है पांचवें अध्याय में, ठीक है। पांचवें अध्याय के मैं पढ़ूंगा तेरह आयत से लिखा है, क्योंकि दूध पीने वाले बच्चे को तो धर्म के वचन की पहचान नहीं होती, क्योंकि वह बालक है, पर अन्य सयानों के लिए है जिनके ज्ञानेंद्रियां अभ्यास करते करते बुरे भले बुरे में भेद करने के लिए पक्के हो गए हैं। इसलिए आओ अब हम सिद्धता की ओर आगे बढ़े, अब हम बच्चे नहीं रह गए हैं। हम पांच अध्याय और छह अध्याय अब हमें दोनों पढ़ने पड़ेंगे।
दोनों पढ़ने पड़ेंगे, अब तभी तो समझ में आएगा। यहाँ पर छोड़ दिया गया कि दूध, दूध पीने वाला बच्चा और ज-, सयाना दोनों की बात करके छोड़ दिया गया, लेकिन छह अध्याय में जब उसे दोबारा से शुरू किया जाता है तो वहाँ लिखा है इसलिए आओ हम सिद्धता की ओर आगे बढ़ें। क्यों बढ़ें? क्योंकि अब हम छोटे बच्चे नहीं रहे, अब हम सयाने हो गए, हमें हमारी ज्ञानेंद्रियां पक चुकी हैं। तो यहाँ पर इब्रानियों पाँच अध्याय के आखिरी पद को जब हम पढ़ते हैं, वहाँ लिखा है पर अन्य सयानों के लिए है कि जिनके ज्ञानेंद्रियां अभ्यास करते करते भले बुरे में भेद करने के लिए पक्के हो गए हैं, इसलिए आओ मसीह की शिक्षा के आरंभ की बातों को छोड़कर हम सिद्धता की ओर आगे बढ़ें। अब हम बच्चे नहीं रहे, अब हम जवान हो गए। तो ये होता है तरीका बाइबल को पढ़ने का। वहीं पर छोड़ दिया तो पता ही नहीं चलेगा। यहाँ पर लिख दिया ज्ञानेंद्रियां हमारी जो अभ्यास करते करते भले बुरे का ज्ञान पाकर पक्के हो गए, बस छोड़ दिया। फिर करें क्या अगर पक्के हो गए तो? अगर हमारी ज्ञानेंद्रियां परिपक्व हो गई हैं तो हम क्या करें फिर? छः अध्याय में ही तो शुरू करता है वो लिखने वाला, वो कहता है इसलिए आओ अब हम सिद्धता की ओर आगे बढ़ें। ये तरीका है बाइबल को पढ़ने का। एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ, पहला कुरिन्थियों है बारह अध्याय उसका आखिरी पद। अब देखिए वहाँ लिखा क्या है। वहाँ पर संत पौलुस ने उसको लिखकर छोड़ दिया और हम भी पढ़ के छोड़ देते हैं, लेकिन समझिए तो सही वहाँ लिखा क्या है। आखिरी पद इकतीस पद, पहला कुरिन्थियों बारह अध्याय का इकतीस पद, यहाँ लिखा है क्या सब अनुवाद करते हैं? तुम बड़े से बड़े वरदानों की धुन में रहो। और नीचे क्या लिखा है ध्यान से सुनिए, परंतु मैं तुम्हें और भी सबसे उत्तम मार्ग बताता हूं। कौन सा मार्ग? यहाँ तो खत्म हो गया चैप्टर, क्या करें? बहुत से लोग इसे पढ़ के बंद करके रख देते हैं बाइबल। ऐसे पढ़ा, लिखा है कि परंतु मैं तुम्हें और भी सबसे उत्तम मार्ग बताता हूँ। पढ़ा, बंद कर दिया, बाइबल को रख दिया। अब ये तो जानिए वो मार्ग है कौन सा, उसका जिक्र कहाँ किया है संत पौलुस ने, उसने बताया कहाँ है कि वो मार्ग कौन सा है। ये बात तो जाननी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है ना। यहाँ पर छोड़ दिया है संत पौलुस ने, लेकिन उसका जिक्र करता है वो तेरह अध्याय के पहले पद में। क्या कहता है? यदि मैं मनुष्य और स्वर्गदूतों की बोलियां बोलूं और प्रेम ना रखूं तो मैं ठनठनाता पीतल और झंझनाती हुई झांझ हूं। यानी कि प्रेम वो मार्ग है जिसके बारे में संत पौलुस बताना चाह रहे हैं। यहाँ पर लिखा है बारह अध्याय के आखिरी पद में कि परंतु मैं तुम्हें और भी सबसे उत्तम मार्ग बताता हूँ। सबसे उत्तम मार्ग क्या है? प्रेम है। यीशु मसीह ने भी तो प्रेम का प्रचार किया और पौलुस भी उसी बात को कह रहे हैं कि मैं तुम्हें एक उत्तम मार्ग बताता हूँ, और उत्तम मार्ग क्या है? वो प्रेम है। फिर उसने लिखा है तेरह अध्याय पूरा प्रेम के बारे में लिख दिया और उसे आप पढ़ सकते हैं। लिखा है यदि मैं मनुष्य और स्वर्गदूतों की बोलियां बोलूं और प्रेम ना रखूं तो मैं ठनठनाता पीतल और झंझनाती हुई झांझू, यानी कि निर्जीव, जब बजाएंगे तभी बजेगा, नहीं तो वो पड़े हैं अपने स्थान पर। और दूसरे पद में लिखा और यदि मैं भविष्यवाणी कर सकूं और सब भेदों और सब प्रकार के ज्ञान को समझूं और मुझे यहाँ तक पूरा विश्वास हो कि मैं पहाड़ों को हटा दूं, परंतु प्रेम न रखूं तो मैं कुछ भी नहीं।
हम कितने बड़े टीचर हो, प्रीचर हो, कितने ही बड़े हम ज्ञानी हो, बिशप हो, रेवरेंट हो, पास्टर हो, डीकन हो, एवेंजलिस्ट हो, कुछ भी हो हम, अगर प्रेम हमारे अंदर नहीं है तो संत पौलुस वो बता रहे हैं कि आप कुछ भी नहीं हैं। बारह अध्याय को छोड़ देना, उसकी आखिरी आयत को पढ़ के छोड़ देना हमारे लिए घातक है। क्यों? क्योंकि हम प्रेम के बारे में तो जानेंगे ही नहीं। जो रास्ता हमें संत पौलुस बताना चाहते हैं कि मैं एक उत्तम मार्ग बताना चाहता हूँ, उत्तम मार्ग क्या बताया संत पौलुस ने? यही तो है प्रेम। वो तेरह अध्याय में जाकर बताया। तो इस तरह से हम बाइबल को पढ़े, जब समझ में नहीं आए तो वहाँ पर अब रुके और देखें कि क्या है, क्या बताना चाहता है परमेश्वर का वचन, उसे ढूंढे। नहीं मिले तो अपने पास्टर से पूछे। अगर आप ऐसा करना चाहते हैं और आपको नहीं मिले तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, मैसेज कीजिए, मैं आपको ज़रूर उसका उत्तर दूंगा। तो इस प्रकार से बाइबल को हमें पढ़ना है। पहली बात क्या है कि हम अपने अंदर एक जिज्ञासा लेकर आएँ। दूसरी बात, हम पवित्र आत्मा से प्रार्थना करें। तीसरी बात, बाइबल को अधूरा ना पढ़ें। शुरू से शुरू जब हम करेंगे, एक उत्पत्ति के पहले अध्याय से जब हम शुरू करते चले जाएंगे, हम आगे चलकर क्या करेंगे, हम कड़ी से कड़ी जुड़ती चली जाएगी, हम एक एक बात को समझते चले जाएंगे। और फिर जब हम आगे आएंगे तब हमें पता चलेगा कि कौन सी बातें कहाँ पर रह गई थी, किस राजा ने क्या किया था और किस तरह से यीशु मसीह का आगमन हुआ, क्यों यीशु मसीह यहूदियों से आए, क्यों यीशु मसीह हमारे पापों को अपने ऊपर उठाकर चले गए, क्यों यीशु मसीह ने हमारे लिए अपने प्राणों को दे दिया। ये सारी बातें बेपर्द हो जाएंगी, खुल जाएंगी और हमें बाइबल अच्छी तरह से हमारे दिमाग में बैठ जाएगी। बाइबल को पढ़ते रहिए। अगर पहला चैप्टर आप पढ़ रहे नहीं समझ में आया, दूसरे दिन फिर पढ़िए, तीसरे दिन फिर पढ़िए। यानी कोई जल्दबाजी नहीं है कि आज ही आपने को बाइबल पढ़नी है, नहीं, रोज़ एक चैप्टर को पढ़ते रहिए जब तक उसका प्रकाशन आपके पास नहीं आ जाए। उसके बाद आगे बढ़ते चले जाइए, धीरे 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 आप नए नियम पे आ जाएंगे। या ऐसा कीजिए, एक चैप्टर पुराने नियम का पढ़ लीजिए और एक नए नियम का, रोज़ पढ़िए। परमेश्वर से प्रार्थना, पवित्र आत्मा से प्रार्थना और मांगना ये कि मैं इन वचनों को मुझे समझा। बुद्धि खुल जाएगी और परमेश्वर क्या करेगा, हमारी सारी समझ को खोल देगा। देखिए यिर्मयाह नबी तैंतीस अध्याय और उसके तीन पद में परमेश्वर का वचन क्या कहता है। यिर्मयाह नबी की पुस्तक तैंतीस अध्याय उसके तीन पद में परमेश्वर का वचन कहता है कि मुझसे प्रार्थना कर और मैं तेरी सुनकर तुझे बड़ी बड़ी और कठिन बातें बताऊंगा जिन्हें तू अभी नहीं समझता। कौन सी बात है? संसार की नहीं, ये बाइबल की कठिन बातें जो समझ में ही नहीं आती हैं, वो कौन बताएगा? वो परमेश्वर का आत्मा बताएगा। तो ये तरीका है बाइबल को पढ़ने का। अगर बात समझ में आ गई है तो इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में आकर मुझे ज़रूर बताइए कि आज आपने कुछ नया सीखा है। मैं कोशिश करूंगा कि कल फिर से इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाऊं ताकि आप अच्छी तरह से और बातों को समझ सकें। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे, नया वीडियो बिना रुकावट आपके पास पहुंच जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में आकर मुझसे ज़रूर बातचीत कीजिए। मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए, जिद है सच को फैलाने की। और ट्रूथ पल्स में आज का सवाल है कि बाइबल कितनी भाषाओं में लिखी गई और वो भाषाएं कौन सी हैं। आज से हमारा word of truth prayer centre शुरू हो रहा है। ये नंबर हैं, दोनों बहनें हैं, रेखा और बहन एस्तर। आप इनसे प्रार्थना करवा सकते हैं। प्रार्थना योद्धा है, परमेश्वर ने हर एक प्रार्थना का जवाब दिया है। करवा के देखिए, परमेश्वर आपके जीवन में बड़ा काम करेंगे। Praise the Lord. बाइबल की ऐसी ही और अधिक जानकारियों के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए और मेरी हौसला अफजाई कीजिए, मेरी हेल्प कीजिए, ताकि हम इसी तरह से आगे बढ़ते रहें। परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ, एक नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए और अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Praise the Lord.